एगाईज विल्कम टू माई चानल गए CUET के एक्जाम जो आज होने वाला था 6 अगस्त को वो भी NTA द्वारा पोस्टपोन कर दिया गया है सभी सेंटर्स का पोस्टपोन नहीं हुआ है सिर्फ और सिर्फ 53 सेंटर्स का पोस्टपोन हुआ है जैसे कि आप स्क्रीन पर देख भी रहा होंगे यहां क्लियरली मेंशन किया गया है कि NTA पोस्टपोन CUET यूजी 2022 एक्जाम अट 53 सेंटर्स टुडे सभी सेंटर्स का नहीं हुआ है अगर पब्लिक नोटिस की बात करते हैं अफिशिल नोटिस की यह आपकी CUET की अगर आप चाहें तो आप चेक भी कर सकते हैं यहां पहले ही नोटिस प्रोवाइट की गई है पोस्टपोन्मेंट औफ CUET 2022 एक्जामिनेशन सेड्यूल्ड फॉर्ट 6 अगस्ट 2022 एट 53 सेंटर्स अगर हम इस पे क्लिक करते हैं तो यह ओपिन हो जाता है जिस पे क्या मेंशन किया गया है नेशनल टेस्टिंग एजनसी इस कंड़क्टिंग कॉमन युनिवर्स्टी इन प्रेंस जेस्ट 2022 बिट्विन 15 जुलाई 2022 एंड 20 अगर्स 2022 इन 259 सिटीज एक्रॉस इंडिया और 9 सिटीज आउटसाइट इंडिया कहने का मतलब यह है कि टेक्निकल इसू के कारण 53 सेंटर्स का जो एक्जाम था का वो पोस्पोन कर दिया गया है और जिन लोगों का सेंटर जिन लोगों का भी एक्जाम पोस्पोन हुआ है उनका जो एक्जाम है वो 12 से 14 अगस्त के बीच में recidule किया जाएगा यानि उनका एक्जाम पोस्पोन होके 12 से 14 अगस्त के बीच में फिर से conduct होगा और उसके बाद आपसे बोला जा रहा है कि admit card में कोई भी changement नहीं हुआ है admit card जो आपने portal से download किया है वो valid है उसी admit card को लेकर आपको center पे exam देने जाना है same center की बात नहीं की गई है ये आपको SMS DM email के थूँ ये information प्रोवाइट की जाएगी NPA द्वारा कि जो आपका same center प्रोवाइट किया गया admit card में वो ही रहेगा या change हो जाएगा फिलहाल सिर्फ यही information है कि 53 centers का जो exam था वो postpone हो गया है कि 53 centers का exam postpone हुआ है इसको लेकर अभी तक कोई official notice नहीं provide की गई है तो अगर कोई भी official notice मुझे मिलती है कोई भी information मिलती है CUET के regarding तो मैं आपको तुरंट inform कर दूँगी अगर आपका भी exam postpone हुआ है तो please comment करके जरूर बताया ताकि पता चली कि किस के centers का exam postpone हुआ है अगर आपको information अच्छी लगी तो please video को like कर दीजिए जो भी information मैं आपको provide कराऊंगी वो एकदम correct होगी जो भी मुझे information मिलेगी Thank you